नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, अभी बहुत ही सैड इंसिडेंट हुआ। Afghanistan में जो kabul airport है, जिसको हामिद करज़ाई एयरपोर्ट भी कहा जाता है, उसके बाहर में दो सीरियल bomb blast हुए। और ऐसा नहीं कि इस bomb blast के बारे में पहले किसी को पता नहीं था। यूएसए और फ्रांस ने इसका पहले Taliban को बताया था कि आपके यहाँ पे bomb blast हो सकता है एयरपोर्ट के बाहर, इतना ज़्यादा भीड़ हो रहा है, लेकिन Taliban ने प्रोएक्टिवली कोई स्टेप्स नहीं लिया और इसके कारण बहुत ज़्यादा bomb blast हुआ। एक बार को जस्ट आप Afghanistan के पीपल के पर्सपेक्टिव से सोच के देखिए, पहले वो लोग अपने देश में रहना नहीं चाहते जस्ट because Taliban के रूल के अंडर वो अपना देश छोड़ने के सीवेज से क्रॉल करके अंदर आने का कोशिश कर रहे, एयरपोर्ट का जो दीवार है उसको फान रहे और उसी दौरान एक bomb blast हो जाता है। तो ये बहुत ही सैड इंसिडेंट है। और ये bomb blast होने से पहले Taliban ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था कि Afghanistan का जो लैंड है वो किसी टेरर एक्टिविटी के लिए यूज़ नहीं होगा। हालांकि Taliban को समझना चाहिए कि खाली प्रेस कॉन्फ्रेंस कर देने से ही कोई मॉडर्न और डेमोक्रेटिक नहीं हो जाता है। और जैसे ही ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ उसी के 15-20 मिनट बाद ये दो bomb blast हो गए kabul airport के बाहर। और इस bomb blast में बहुत सारे बच्चे भी मारे गए हैं, प्लस अमेरिकन नेशनल और बहुत सारे यूरोपियन नेशनल भी मारे गए, ऐसा रिपोर्ट्स में आ रहा है। और इस bomb blast को करने के पीछे ISIS का एक एफिलिएंट है Afghanistan में, isiskhorasan, उसका हाथ है Taliban के अकॉर्डिंग। लेकिन ये अभी तक क्लेम नहीं किया है कि इन्होंने ये bomb blast करवाया है। लेकिन जो भी हो, इस bomb blast ने यूएसए का जो लेगेसी है वर्ल्ड में उसको बहुत बड़ा धक्का दिया है। प्लस यूएस का जो फॉरेन पॉलिसी है ये उसके लिए एक बहुत बड़ा ब्लंडर है। और पॉसिबिलिटी ये है कि JoeBiden का जो अप्रूवल रेटिंग है वो और गिरेगा। पहले ही JoeBiden का अप्रूवल रेटिंग उसके डिसअप्रूवल रेटिंग कम है, मतलब यूएसए में जितने भी लोग हैं वो JoeBiden को अभी डिसअप्रूव ज़्यादा करें एज कंपेयर टू अप्रूव। तो अभी एक पॉसिबिलिटी ये भी माना जा रहा है कि JoeBiden फ्यूचर में अपने जो फ्यूचर में अपना रेजिग्नेशन देके कमला हैरिस को प्रेसिडेंट बना सकते हैं, क्योंकि उन्होंने जितना अनप्लान्ड तरीके से Afghanistan से अपने ट्रूप्स को विड्रॉ किया उतना अनप्लान्ड तरीके से कोई नहीं कर सकता। DonaldTrump के अकॉर्डिंग अगर वो प्रेसिडेंट होते तो सबसे यूएसए के जो भी सिटीजन है Afghanistan में उन लोगों को निकालते, उसके बाद यूएसए के जो भी मिलिट्री बेसेस है उसको यूएस बॉम्ब करके ख़त्म कर दे ताकि उसमें जो कुछ भी वेपन्स है वो कोई टेररिस्ट ग्रुप को ना मिल जाए या फिर Taliban को ही ना मिल जाए। उसके बाद यूएसए के जो ट्रूप्स है Afghanistan से विड्रॉ करते। तो ये DonaldTrump अभी कह रहे हैं कि उनका वो इस तरह से Afghanistan से अपने ट्रूप्स को विड्रॉ करते। लेकिन आप Afghanistan में अभी जस्ट इमेजिन करिए वहाँ पे जो सिटीजन्स है उनके ऊपर क्या बीत रहा होगा। वो लोग सबसे पहले अपने कंट्री के लोगों जो Taliban है उन लोगों से पीछा छुड़ाना चाहते हैं, इसीलिए वो लोग कितना मशक्क़त करके एयरपोर्ट तक पहुंचने का कोशिश कर रहे हैं।
और एयरपोर्ट में भी बहुत सारे विजुअल्स ऐसे हैं जो कि दिखाए नहीं जा सकते हैं ये बॉम्बिंग के बाद। और Afghanistan में एक वीडियो भी बहुत ज़्यादा वायरल हुआ था जिसमें एक बच्चे को अमित जिसमें एक बच्चे को एयरपोर्ट के उस पार कर दिया गया, लेकिन उसके जो पेरेंट्स थे वो एयरपोर्ट के अंदर नहीं जा पाए, सिर्फ वो वाला एक तो बच्चा जा पाया और वो वाला बच्चा बहुत ही छोटा था। बाद में उसको टर्की का जो आर्मी है उसने उस बच्चे का ख्याल रखा। और JoeBiden ने जब Taliban से नेगोशिएट किया तो Taliban ने कहा कि JoeBiden को कि यूएसए का जो भी ट्रूप्स होगा वो एयरपोर्ट के अंदर होगा। यहीं पे JoeBiden ने सबसे बड़ा ब्लंडर कर दिया। JoeBiden को पता होना चाहिए था कि अगर एयरपोर्ट के बाहर में भीड़ होगा तो Taliban उसको मैनेज नहीं कर पाएगा। Taliban को ये सब चीज़ों का कुछ अता पता ही नहीं, वो लोग ऐसे ही मेडिएवल पीरियड के लोग हैं। वो लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अगर भीड़ हो जाएगा तो वो लोग हवा में ए के फोर्टी सेवन या फिर एम फोर्टीन फायर कर देते और इस, इससे और ज़्यादा भगदड़ मच सकता है। लेकिन JoeBiden ने Taliban से जब नेगोशिएट किया तब उन्होंने इस पर एग्री कर लिया कि यूएसए का जो भी ट्रूप होगा वो एयरपोर्ट के अंदर होगा और यही सबसे बड़ा गलती था। अगर अभी यूएसए का ट्रूप एयरपोर्ट के बाहर होता तो बहुत सारे जो इनोसेंट पीपल्स के लाइफ है वो नहीं जाते, जैसे कि भीड़ में बहुत सारे लोग एक दूसरे के ऊपर कुचल जाए वैसा नहीं होता। प्लस अभी जो अभी जो Bomb Blast वाला इंसिडेंट हुआ वैसा भी नहीं होता। और अभी जो भी बहुत सारे वर्ल्ड लीडर्स हैं वो इसका ब्लेम Taliban पे देंगे, जो कि एक हद तक सही है, क्योंकि Taliban को वार्निंग दिया जा चुका है और यूएसए के इंटेलिजेंस के द्वारा कि वहाँ पे बॉम्बिंग हो सकता है तो अपना सिक्योरिटी फोर्स को ठीक से लगाए, लेकिन Taliban ने वैसा नहीं किया। लेकिन इसका मेन ब्लेमिंग होना चाहिए यूएसए के ऊपर, क्योंकि यूएसए का इतना अनप्लान्ड विड्रॉल किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था। और एट the end Afghanistan के पीपल को अभी और ज़्यादा चौकन्ना रहना पड़ेगा, क्योंकि रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग और ज़्यादा बॉम्बिंग हो सकता है। और इसी के साथ ये वाला वीडियो का एंड करता हूँ।